वेल गैस कैसे हूँ आप लोग आज की वीडियो में बात करेंगे किस तरह से आप किसी भी कंप्यूटर या फिर लैप्टोप के अंदर Mac OS मजावेट डाल सकती हूँ काफ़ी सिंपल और इजी टुटियोड होने वाला है टाइम को ज़्यात विश्ट ना करते हैं तो आज आने आपको आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर डेक्स्टोप पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है हैकिंटोच और जो निका कम्यूटि वाली वाली वैबसेट आएगी वहाँ पर लोड हो जाना है इफ इनके आपके यहाँ पर अल्रीड अकाउंट है तो साइनिंग कर लेना है अगर न्यू यूजर हो तो आपको एक न्यू अकाउंट क्रियेट कर लेना है जैसा कि मैं कर चुका हूँ यहाँ पर लिखेगा आपको डाउन्लोड का ओप्शन क्लिक करने के बाद निच्चे की दुर्फ करों स्क्रोल और यहाँ पर मैंको अललब वैरियंट साब को देखने को मिल जाएंगी लेकिन जो हमारा मैन प्रस्पेक्टिव है मुझा वे उसके उपर क्लिक करेंगे डाउन्लोड का ओप्शन निच्चे जागी मिल जाएगा उसपर क्लिक करेंगे दो तिम आफ्टिं यह वाला ओप्शन आएगा या फिर इंटेल का या फिर अमड का आपको चूज करना है में एक छोटी सी चीज, that is Transmac, तो इसके लिए भी आपके वैब ब्राउजर रो टाइप करना है, Transmac, और ऐसा करने के बाद, फर्च नमबर फिर साइट आएगी, बहापे चले जाओंगे, और क्लिक करके बड़ी संदिनी से इसकी जी फाइल भी डाउनोड हो जाएगी, तो successful download होने के बाद, extract हम इसे कर लेंगे, और हमारे desktop पे दोनों के दोनों extract करने बाद आ चुकी, सबसे पहले हम हमारी Transmac launch करेंगे, और normal सब basic से रहते है अपना, normal install करने का वैसे करेंगे, next, next install, time conditional extract करके, successful हमारे PC के अंदर install कर लेंगे, यह बर हो सकता है, launch हो रहो, उसे कार्ट देनी है, जैसा कि सब कुछ setup हो चुका है, अब जो कि Transmac हमने अभी इंस्टॉल करेंगे, उस पर right click करके run as administrator में चलाएंगे, और आपकी pen drive, जो कि आप bootable बनाना चाहते हो, जिसकी through Mac OS दाना चाहते हो, उसे connect करना है, यह बर back click करके refresh कर लेना है, ध्यान रहे, यह बिल्कुल format होने चाहिए, इफ इनकेस नहीं है, तो right click करके बड़ी असे format कर सकते हो, जैसे कि successful format हो जाएगी, आप इसके लिदा हमें डाने ISO image, उसके लिए right click करेंगे आपकी उसी device पर और ISO वाला option चूज कर लेंगे, चूज करने आपकी directory पाग, जाब आपके उसे image पड़ी है, और करेंगे ओके कर देना off, और bios में आ जाना है, और legacy mode करना है turn on, exit कर दोंगे menu, फिर boot option में आके आपके उस pen drive जो की आपने bootable बनाई है, उसे select कर लेना है, तो थोड़ा बो time करा लेगा, apple खटा आया, logo आया, yippee, so इसे install करने लिए next option पे click करोंगे, उपर की तरफ आपको दिखेगा utility का option, उस पे click करोंगे, this utility को choose कर लेना है, और यहाँ से आपको see all devices पे select करके, आपके computer के hard drive को select कर लेना है, जहाँ पे आप operating system धानना चालते हो, उसे select करोंगे, और इससे कर देना है, आपको erase, erase करते वागे 2-3 steps को आपको यहाँ पे ध्यान रगना है, कि यहाँ पे आपको partition वाल करेंगे, और हमारे process को continue करेंगे, जहाँ पे next करने के बाद, हमारे सामने option आ रहा है, वही my mac, जो क्या पने अभी select कर था, choose करेंगे, customize पे select करेंगे, और यहाँ पे 0 kv वाली जितनी भी file होईगी, सभी को select कर लेंगे, फिर से next करेंगे, थोड़ अब लोड़ी में time ले सकत है 13 minutes का time है, because ऐसे ही टिप था, इसलिए करता है आप हुगा हुई, हुगा हुई, हो सकता है कि कभी कबार आपके सामने भी कोई ऐसे दिक्कत का सामना हो जाए, error दिखा रहा है हमें, और ऐसे में आपको घबराना भी रही है, बस आपको system को करना है restart, और थोड़ा बहुत restart ह होने के बाद हम वापिस इसी option में आ जाएंगी, फिर इसके बाद जो आपको step apply करना पड़ेगा, कि उपर utility में जाके terminal को open कर लेना है, date type करूँगा, कोई सामने date आ जाएगी, फिर आपको फिर से date type करनी है, और इस बरना सभी के सभी जितने भी elements से date के अंदर सभी को जोड आपको select कर लेना है, एंटर करूँगे, refresh होगी ने date, देखो दोनों में difference है, अब वापिस आके हमारे installation process को फिर से continue करेंगे, my mac चूज करेंगे, customize चूज करेंगे, और 0kv वाल जितने भी files होगी, फिर से choose करके next की तरह चल देंगे, अब देखते हैं थोड़े बहुत time के सा जिंगा, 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 और यह successfully हो चुगा, फिर करेंगे हमारे system को burn, थोड़ी बहुत loading के साथ, फिर से आजेंगे हमारे boot menu के अंदर, आपको select कर लेना है, किस drive, यानि कि हमारे chip थी, उसे select कर लेना है, option select कर लेना है, फिर से my mac का, जो कि हमने बनाया था, ऐ थोड़ी customize setting करने पड़ते हैं, जो कि शूर शूर में पहली बार आती है, जैसे कि आपकी location, customize बगार रख करना चाते हो, Wi-Fi के सब connect करना चाते हो, user का admin password क्या रखना चाते हो, यह छोटी सी setting है, जो कि आप कर सकते हो, मुझे आप पूरा विज़ोसा है, so, ऐसा सब हो जाने क कि आपके computer के अंदर Mac OS दल जाएगा, मुझे आवे वरजन, I hope, I'm using a lucky video, ऐसे और फिरोस के लिए चैनल को सुस्क्राइब कर ले न, टप टप के लिए, बाई-बाई